Welcome to Droanacharya IAS YouTube channel. This is our daily newspaper video. So आज है ट्वेंटी ऑफ फरवरी, तो चलिए देख लेते हैं कि आज के हमारे The Hindu newspaper के वो ऐसे कौन-कौन से न्यूज़ आर्टिकल्स हैं जो UPSC प्रिपरेशन पर्सपेक्टिव से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं और जिन आर्टिकल्स को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। वेल, आज का हमारा पहला article environment and ecology perspective से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम एक इंपॉर्टेंट एक्ट की बात करने वाले हैं जो कि फॉरेस्ट से रिलेटेड है। Here we are talking about the Forest Conservation Act of 1980, FCA जिसे कॉमनली कह दिया जाता है। सो, इस FCA Act को 2023 के अंदर कुछ अमेंडमेंट्स लाई जाती हैं एंड फॉरेस्ट की डेफिनेशन को लेकर यहाँ पे कुछ चेंजेस किए जाते हैं। एंड उसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक जजमेंट में ये कहा है कि फॉरेस्ट का जो डिक्शनरी मीनिंग है उसे यूज़ किया जाए एंड जो इस एक्ट के अंदर जो प्रोविजंस दिए गए थे उसे यूज़ करने से मना किया है सुप्रीम कोर्ट ने और डिक्शनरी मीनिंग की बात की है। तो देखिए, जब आप इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी पढ़ते हैं वहाँ पे भी हम ये बात जानते हैं कि जब भी डिफाइन करने की बात आती है कि फॉरेस्ट क्या है, so there is no clearly defined, uh, you know definition जो कि नेशन वाइड एक्सेप्टेड हो। तो इसी को लेकर बार बार कि फॉरेस्ट को किस तरह डिफाइन किया जाए हमारे पास you know, uh, ये इशू रेज होता है और इसी को सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि फॉरेस्ट को इसके डिक्शनरी मीनिंग के जैसे अंडरस्टूड करना चाहिए। तो इस पूरे पर्सपेक्टिव को हम यहाँ पे डिटेल में अनफोल्ड करेंगे। इसके अलावा केरला की बात करेंगे। uh, हमारे पास एक आर्टिकल आया है जिसमें 2014 से लेकर 2022 तक केरला के अंदर जो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं उनकी बात की गई है and the numbers are really high. तो यहाँ पे एक आर्टिकल आया है जो कि ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि केरला के अंदर ही क्यों इतने ज़्यादा एनकाउंटर्स होते हैं वाइल्ड लाइफ के साथ, कभी एलिफेंट के साथ, कभी वाइल्ड बोर्स के साथ। तो what are the reasons behind that, तो वो हम इस वीडियो में समझेंगे। इसके अलावा इंटरनेशनली हम देख रहे हैं कि बीते कुछ दिनों से एक न्यूज़ बार-बार हमारे पेपर्स में आ रही है which is related to the political situation of Northern Ireland. यहाँ पे हम नदर्न आइलैंड के पॉलिटिकल डेडलॉक और क्या you know historical background रहा है, क्या डेवलपमेंट्स मेन रही हैं, उसके ऊपर एक नज़र उठाएँगे। एंड साथ ही में रेड सी की बात करेंगे। तो रेड सी के अंदर जो यूएस की शिप है उसे अटैक किया गया एंड, um, जिसके बाद अब यूरोपियन यूनियन ने रेड सी में अपना एक मिशन जो है वो लॉन्च कर दिया है। तो पहले, uh, यूएस का तो मिशन चल ही रहा है प्रॉस्पेरिटी गार्डियन, अब रिसेंट अपडेट ये है कि यूरोपियन यूनियन ने भी अपना मिशन, जिसमें कि वो येमेन के हूथी रेबल्स जो रेड सी के अंदर लगातार अटैक कर रहे हैं कमर्शियल और मरीन वेसल्स के ऊपर, उसके खिलाफ यूरोपियन यूनियन ने भी अपना मिशन जो है वो लॉन्च कर दिया है। तो ये कुछ आर्टिकल्स हैं आज के हमारे न्यूज़पेपर के जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं।
So let's begin with our first article. देखिए यहाँ पे हम फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं एंड ये उतना प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से नहीं तो मेंस पर्सपेक्टिव से डिस्कशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेंस पर्सपेक्टिव से फॉरेस्ट और फॉरेस्ट से जुड़े हुए जो लॉज हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं फॉरेस्ट। तो जैसा कि मैंने अभी कहा, यहाँ पे डेफिनेशन की बात हो रही है। कह रहे हैं कि डिक्शनरी मीनिंग यूज़ किया जाए किसके लिए, फॉरेस्ट की डेफिनेशन के लिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी तक हमारे पास कोई भी क्लियरली नेशनली एक्सेप्टेड फॉरेस्ट की डेफिनेशन नहीं है। ठीक है जी। And states are responsible for determining their definition of forest. Yes, states are responsible. ठीक है। अब देखिए जब भी हम फॉरेस्ट की बात करते हैं तो एक जजमेंट जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, जिसका जिक्र इस आर्टिकल में भी किया गया है। वो है 1996 में सुप्रीम कोर्ट में एक टी एन गोदावर्मन, याद रखेंगे गोदावर्मन जजमेंट, पूरा नाम बेशक नाम याद रख ना रखिए, गोदावर्मन जजमेंट नाम ज़रूर याद रखेंगे। और इसमें भी फॉरेस्ट को किस तरह डिफाइन किया जाए, तब भी 1996 में भी सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऑर्डर दिया था। और इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो फॉरेस्ट है इसे इसके डिक्शनरी मीनिंग से समझना चाहिए। तो बेसिकली मतलब जितने भी फॉरेस्ट एरियाज हैं, चाहे कोई स्टैट्यूटरीली रिकग्नाइज्ड है, चाहे कोई डेजिग्नेटेड फॉरेस्ट है, चाहे कोई रिजर्व्ड फॉरेस्ट है, कोई प्रोटेक्टेड है, या फिर कोई इनमें से किसी भी कैटेगरी में नहीं आता, उन सबको फॉरेस्ट के अंडर कवर किया जाए, डिक्शनरी मीनिंग से फॉरेस्ट के अंदर इन एरियाज को कवर किया जाए और कोई और डेफिनेशन एज सच ना लाई जाए। अब देखो ये बात हम क्यों कर रहे हैं, इस चीज़ को समझिए। मैंने बिगनिंग में आपको कहा कि हमारा यहाँ पे जो पेरेंट एक्ट है वो है आपका F C A act of 1980, F C A forest conservation act, जैसा कि इसका नाम बता रहा है, डिफॉरेस्टेशन ना हो, डिफॉरेस्टेशन को रोकने के लिए इंडिया में फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट आता है, जो कि हर तरह के फॉरेस्ट के ऊपर अप्लाई होता है, चाहे वो जो फॉरेस्ट है that is the under the control of you know कोई रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर, कहीं पे भी अगर किसी फॉरेस्ट को क्लियर करना है for any non forest purpose, non forest purpose के लिए अगर फॉरेस्ट को क्लियर करेंगे तो उसके लिए कोई इंडस्ट्री लगानी है, कोई माइनिंग करनी है, कोई कंस्ट्रक्शन करनी है, तो इससे पहले यहाँ पे स्टेट्यूटरी क्लियरेंस लेनी होगी। अब इससे क्या किया गया, इससे चेक किया गया कि बेवजह जो फॉरेस्ट हैं उनको कट करके वहाँ पे ऐसे इंडस्ट्रीज, माइंस, कंस्ट्रक्शंस ना हो, तो उसको लिमिट करने के लिए ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट हमारे पास आता है। ठीक है जी। अब इसे लेकर 2023 में कुछ अमेंडमेंट्स होती हैं और इस अमेंडमेंट्स में एक सेक्शन वन ए जो है वो इंट्रोड्यूस किया जाता है, सेक्शन वन ए।
और ये कहता है कि इससे जो फॉरेस्ट की डेफिनेशन है, ये अब कहा जाता है कि इससे डेफिनेशन को बहुत डाइल्यूट किया गया, क्योंकि इस डेफिनेशन में कहा गया कि जो ऐसे फॉरेस्ट हैं, दी डिक्लेयर्ड फॉरेस्ट, जिनको एज अ फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया है, और जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं उन लैंड रिकॉर्ड्स में किसी एक पर्टिकुलर एरिया को फॉरेस्ट डिक्लेयर किया गया है in the government records, in the government records after 1980, after 1980 जो डिक्लेयर्ड फॉरेस्ट हैं या फिर जो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स में एक पर्टिकुलर लैंड एरिया को फॉरेस्ट अगर डिमार्केट किया गया है तो वही एरियाज क्या है, फॉरेस्ट हैं, और उन्हीं के ऊपर क्या अप्लाई होगा, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट। अब देखो इसको लेकर क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन गई कि ये जो सेक्शन वन ए लाया गया और इसमें ये कहा गया कि 1980 के बाद जो एरियाज you know आपके पास, अ, डिक्लेयर्ड फॉरेस्ट हैं वही फॉरेस्ट हैं, तो क्या ऐसे एरियाज जहाँ पे एक्चुअल में फॉरेस्ट है लेकिन वो अभी तक डिक्लेयर्ड नहीं था, जिसको स्टेट गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज नहीं किया, तो क्या वो फॉरेस्ट नहीं है? तो क्या उसको, उसको ईजिली आप you know deforestation उसकी कर सकते हैं? अब ये जब क्वेश्चन आता है तो, um, सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि नो। 1996 में भी गोदावर्मन केस में भी ये कहा गया था कि जब भी फॉरेस्ट को डिफाइन करने की बात आती है तो फॉरेस्ट के डिक्शनरी मीनिंग के ऊपर जाया जाए। फॉरेस्ट ऐसा एरिया जहाँ पे आपके पास you know trees हैं, मतलब वो जिसको आप जिस तरह डिक्शनरी में डिफाइन करते हैं कि ये सब कुछ ना आना जाए कि ये डिमार्केटेड फॉरेस्ट है या अनडिमार्केटेड है या फिर यहाँ पे ये नोटिफाई हुआ है नहीं हुआ है, नो, इस तरह का कोई भी क्लॉज नहीं होना चाहिए। आप वो सभी एरियाज जहाँ पे आपका you know forest cover है उसके ऊपर एफ सी ए अप्लाई होना चाहिए। इवन बेंच ने ये भी कहा कि अगर कहीं पे ज़ू या फिर सफारीज भी अगर इस्टेब्लिश करनी है तब भी उस पर्टिकुलर एरिया में ये इस्टेब्लिश करने से पहले सुप्रीम कोर्ट से, टॉप कोर्ट से फाइनल अप्रूवल लेना होगा। ठीक है जी, तो अभी तक हमारे पास ये अपडेट आया है। ये केस दोबारा लिस्ट हुआ है जुलाई मंथ में, तब देखते हैं कि क्या हमारे पास बड़ी चीज़ आती है, लेकिन एज ऑफ now ये कुछ बातें याद रखेंगे। अच्छा, एक और चीज़ देखो, आ, ये प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है तो इस चीज़ को नोट करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें कि फॉरेस्ट कौन सी लिस्ट का हिस्सा है भाई, याद रखेंगे कि फॉरेस्ट हमारे कॉन्करेंट लिस्ट का हिस्सा है। Forest is included in the concurrent list जो कि हमारे सेवेंथ शेड्यूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में आता है। पहली बात तो ये।
याद रखेंगे कि पहले जब हमारे पास, जब कॉन्स्टिट्यूशन आया था, पहले ये फॉरेस्ट स्टेट लिस्ट का हिस्सा थे, लेकिन फिर आती है forty second constitutional amendment of 1976, जिसके बाद फॉरेस्ट सब्जेक्ट को स्टेट से निकालकर कॉन्करेंट लिस्ट में डाला जाता है। इसीलिए इसके ऊपर स्टेट भी एक्ट बना सकती है और सेंटर भी, और कहीं पे अगर ओवरलैपिंग होती है तो किसका लॉ चलेगा? सेंटर का। ठीक है जी। तो वैसे भी हम जानते हैं कि आप फंडामेंटल ड्यूटी भी जब पढ़ते हो तो वहाँ पे भी हम you know बात करते हैं that this is the duty of every citizen to protect and improve the natural environment including the forest and wild life. तो हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है। फिर सिमिलरली हमारा डीपीएसपी भी है, directive principle of state policy भी है कि स्टेट को इंडिया का जो एनवायरनमेंट है उसे इम्प्रूव करना है, उसे प्रोटेक्ट करना है, फॉरेस्ट को सेफ गार्ड करना है, हमारी वाइल्ड लाइफ को सेफ गार्ड करना है। तो ये हमारे फंडामेंटल ड्यूटी भी है और डीपीएसपी भी है। ठीक है जी। तो इतनी बात, अ, इस आर्टिकल के लिए आपको पता होनी चाहिए। Apart from this, European Union news में है, अपना नेवल मिशन लॉन्च कर दिया है, कहाँ पे? रेड सी पे। अब देखो ये कहानी तो हम बार-बार डिस्कस कर चुके हैं, we know कि ये है आपका अरेबियन पेनिनसुला, और इस अरेबियन पेनिनसुला के बिल्कुल साउथ में आपका एक कंट्री आता है जिसका नाम है येमेन, और साथ में है ओमान। और ये जो एरिया है this is your Africa, और यहाँ पे आ जाता है हमारा रेड सी। ठीक है, ये रेड सी है, और रेड सी के साथ यहाँ पे आपको साउथ में मिलता है Gulf of Aden, Gulf of Aden, और इन दोनों को आपस में कनेक्ट करती है एक स्ट्रेट, जिस स्ट्रेट का नाम है स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंदेब। याद है ये बात? ठीक है जी। अब क्यों डिस्कशन कर रहे हैं जी? आपका यमन का जो एरिया है यहाँ पे प्रेजेंट है कौन सा मिलिटेंट ग्रुप है यहाँ पे? यहाँ पे हैं हूथी रेबल्स। और ये हूथी रेबल्स क्या कर रहे हैं? ये हूथी रेबल्स अपनी सॉलिडारिटी दिखा रहे हैं कि भाई यहाँ पे गाज़ा में जो हो रहा है, पैलेस्टीनियंस के साथ जो हो रहा है, हम उनके साथ अपनी सॉलिडारिटी रखते हैं, और इसीलिए उसको शो करते हुए रेड सी के रास्ते जो भी आपके शिप्स गुजर रहे हैं उनके ऊपर ये हूथीज लगातार अटैक कर रहे हैं। यूएस इनको कंट्रोल करने के लिए आया, यूएस ने यहाँ पे अपना मिशन लॉन्च किया प्रॉस्पेरिटी गार्डियन। याद रखेंगे इंडिया इस प्रॉस्पेरिटी गार्डियन का you know हिस्सा नहीं है, इंडिया इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। हालांकि हम अलग से you know Arabian Sea areas में एक्टिव हैं, हमने कितने ही ज़्यादा जो इवन पायरेसी अटेम्प्ट्स जो हुए हैं you know Somalia की तरफ से, हमने उनमें अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, लेकिन यूएस के प्रॉस्पेरिटी गार्डियन में हम पार्ट नहीं है। एक तो बात ये याद रखेंगे।
अब हुआ क्या है, अपडेट ये है कि यूरोपियन यूनियन ने भी अब रेड सी में अपना मिशन लॉन्च किया है, जिससे कि वो येमेन के जो हूथी रेबल्स हैं उनसे रेड सी को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, because red सी का जो रूट है ये बहुत इंपॉर्टेंट रूट है इंटरनेशनल शिपिंग में। आगे चल के यहाँ पे आपके पास you know Gulf of Suez आ जाती है, like this there is Gulf of Suez, और जिसको क्रॉस करके आप सुएज कनाल से मेडिटेरेनियन सी तक पहुँच सकते हैं, जहाँ से आप यूरोप को कनेक्ट कर सकते हैं। So it's a very important shipping route and, um, इसकी सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए अब यूरोपियन यूनियन ने भी अपना नेवल मिशन जो है वो लॉन्च कर दिया है। ये बात यहाँ पे थी। इसके अलावा ह्यूमन एंड एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, देखिए ये बात हम ऐसी सिचुएशन के लिए करते हैं जहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़, जैसे कि हम एग्रीकल्चर करते हैं, कहीं पे हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करते हैं, रिसोर्स एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं, इन सब के दौरान we come into conflict with you know with wild animals, जिससे कि चाहे वो ह्यूमन बींग्स की बात हो या फिर एनिमल्स की बात हो, जिसका आउटकम जब नेगेटिव होता है तो उसे कहा जाता है ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं केरला की। केरला की बात करनी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पहली चीज़ तो जब हम देखते हैं, आ, केरला बिल्कुल आपका जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है, वेस्टर्न घाट्स यहाँ से पास करती हैं, मॉनसून का अराइवल यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, ऑनसेट सबसे पहले होता है, विड्रॉवल सबसे लास्ट में होता है, रेनफॉल बहुत हैवी है, प्लस यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स हैं, फॉरेस्ट कवर है, बहुत ज़्यादा वाइल्ड लाइफ रिच एरिया है। केरला का अगर टोटल एरिया में से 30% जो एरिया है वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या है, forest. Kerala is a small state and अगर आप देखो इसकी जो विड्थ है it's maximum of 70 kilometres, maximum width है 70 किलोमीटर्स और इतने में 30% एरिया फॉरेस्ट कवर है। तो it means what कि यहाँ पे बहुत ही you know densely populated जो सेटलमेंट्स हैं ये बिल्कुल फॉरेस्ट रीजन के पास में है और बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर की जो प्लांटेशंस की जाती हैं वो तो बिल्कुल wild life you know habitats के पास में है, जिसकी वजह से यहाँ पे बहुत कॉमनली मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हो जाता है। एंड ये पाया गया कि केरला में कुछ 1000 प्लस एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ है और अगर 2013-14 से लेकर 2018-19 की बात की, की जाए तो 48,000 ऐसे इंसिडेंट्स रिपोर्ट किए गए हैं जहाँ पे या man human human wild life conflict हुआ है, चाहे वाइल्ड लाइफ आकर मेजर क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय कर रही हैं, डैमेज कर रही हैं, इकोनॉमिक लॉसेस हो रहे हैं, ह्यूमंस की सेफ्टी खतरे में है। अच्छा, ऑल्सो it also, ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसका इकोलॉजिकल डैमेज भी है।
When humans they kill these wildlife और when they kill the predator, तो इससे जो है वो इकोलॉजिकल डैमेज हो रहा है, कंजर्वेशन के चैलेंजेस खड़े हो रहे हैं। हम्म, तो वही चीज़ यहाँ पे हाईलाइट की गई है कि आज के टाइम पे कल्टीवेशन का जो एरिया है वो इंक्रीज किया जा रहा है, क्रॉपिंग पैटर्न चेंज हो रहा है, पॉपुलेशन जो है एनिमल्स की, जैसे कि एलिफेंट, टाइगर, इनकी कंजर्वेशन हो रही है। कंजर्वेशन एफर्ट्स की वजह से इनकी पॉपुलेशन में काफ़ी इंक्रीज हो रहा है। और जब लाइव स्टॉक की मूवमेंट होती है या फिर ह्यूमन बींग्स जब वाइल्ड लाइफ के हैबिटेट से मूव करते हैं, तो ये कुछ रीजंस हैं जब मैन और वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट जो है वो होता है। तो उसी चीज़ को लेकर सोल्यूशन देने की बात की गई कि एलिफेंट प्रूफ ट्रेंचेस बनाई जाएं केरला में, सोलर पावर फेंसेस लाई जाएं, या फिर एक न्यू इको रिस्टोरेशन पॉलिसी लाई जाए जिसमें कि सूटेबल प्लांट्स, जो इंडिजीनियस प्लांट्स हैं वो जंगलों में लगाए जाएं, ताकि जो एनिमल्स हैं उनकी फूड डिमांड जंगल में ही पूरी हो जाए, उनको बाहर ना आना पड़े, वो एग्रीकल्चरल लैंड में उनको ना आना पड़े, जो उनका फूड है वो उनको पूरा का पूरा अबंडेंस में जंगल में ही मिल जाए। और एक तो कुछ मेजर्स ये भी कह रहे हैं कि ड्रोन्स को लेकर अर्ली वार्निंग सिस्टम बनाई जाए जिससे कि एलिफेंट्स की ट्रैकिंग के ऊपर नज़र रखी जाए, you know using the drones. एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये है, हमने कुछ you know weeks पहले भी बात की थी, केरला ने रिक्वेस्ट की है कि केरला के अंदर जो वाइल्ड बोर्स हैं उनको वर्मिन डिक्लेयर कर दिया जाए, शेड्यूल फोर में डाल दिया जाए, वर्मिन डिक्लेयर कर दिया जाए। तो उससे क्या होता है कि ह्यूमन सेफ्टी के लिए इकोनॉमिक लॉसेज ना हो, इन सबको देखते हुए जो वाइल्ड एनिमल, अगर ये वाइल्ड बोर्स जो हैं, इनको किल किया जा सकता है। ठीक है, तो एक चीज़ तो याद रखेंगे। इसके अलावा ये भी बात हो रही है कि जो इको सेंसिटिव जोन नॉर्म्स हैं केरला में, आ, उससे केरला को एग्जेम्प्ट किया जाए, तो ये डिस्कशंस भी यहाँ पे हो रही हैं। तो ये कुछ आइडिया याद रखेंगे विद रिस्पेक्ट टू केरला, जहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हमें देखने के लिए मिलते हैं। नेक्स्ट हमारे लिए आज के डिस्कशन में आता है नदरन आइलैंड का कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, देखो ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाना। नदरन आयरलैंड कॉन्फ्लिक्ट न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यहाँ पे एक हिस्ट्री बनी है। पहली बार एक प्रो आयरिश यूनिटी जो पॉलिटिशियंस की है, they have made history. First nationalist first minister of Northern Ireland यहाँ पे आया है, amid all kind of political deadlocks जो कि इस रीजन में काफ़ी कॉम्प्लेक्सिटीज़ प्रेजेंट थी, उनके होते हुए भी यहाँ पे पहली बार प्रो आयरिश यूनिटी का largest number of seats आई हैं।
समझने की कोशिश करते हैं हुआ क्या। अब एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में है ट्रबल्स। ठीक है, ट्रबल्स नहीं भूलेंगे आप। What is the meaning of troubles? देखें, नदर्न आयरलैंड में 1968 से लेकर 1998 तक 30 साल तक सिविल वॉर चलती रही है और इस सिविल वॉर पीरियड को कहा जाता है ट्रबल्स। और ये जो सिविल वॉर थी, this was between the Republicans, Republicans and the Unionist, इनके बीच में ये सिविल वॉर चल रही थी। इसका कुछ रिलीजियस एस्पेक्ट भी था। जो रिपब्लिकन्स थे दे वर मोस्टली कैथोलिक्स और जो यूनियनिस्ट थे दे वर मोस्टली प्रोटेस्टेंट्स। ठीक है जी। जो नदर्न आइलैंड है, um, it was earlier part of Ulster province, जो कि आज के टाइम पे, um, नॉर्थ ऑफ आयरलैंड में पाई जाती है। अब कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था इनके बीच में, रिपब्लिकन्स और, uh, यूनियनिस्ट के बीच में, इवन ये भी कह सकते हैं कि कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट्स के बीच में। कि जो कॉन्फ्लिक्ट है ये, um, 1968 का नहीं है, no, this conflict goes way back in time. ये कॉन्फ्लिक्ट की शुरुआत 1609 में होती है, जब किंग जेम्स वन ने एक ऑफिशियल माइग्रेशन को लेकर एक पॉलिसी स्टार्ट करते हैं, एक माइग्रेशन को लेकर पॉलिसी लाई जाती है, जहाँ पे ये कहा जाता है कि इंग्लैंड से और स्कॉटलैंड से जो लोग हैं वो आओ और आकर ये नदर्न आयरलैंड का जो अल्स्टर एरिया है यहाँ पे आकर आप काम कीजिए, प्लांटेशंस कीजिए। तो ये प्रमोट हो रहा था काफ़ी ज़्यादा। इस टाइम पे यूरोप में भी काफ़ी रिलीजियस वॉर्स चल रहे थे प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स के बीच में। तो जब इस तरह की मूवमेंट हो रही थी तो सेम प्रेजेंस अल्स्टर में भी होती है, लेकिन, अम, एक स्ट्रॉन्गर रेजिस्टेंस ब्रू हो रही थी। And at that point of time Ireland was under the rule of England. अब क्या हुआ धीरे धीरे, आ, जो इंग्लैंड था, आप जानते हो कि वो कॉलोनीज बनाता था, कॉलोनियल रूल था, इंग्लिश रूल। तो इसे लेकर एक काफ़ी रेजिस्टेंस जो थी वो डेवलप होती है। एंड स्पेशली 1845 में यहाँ पे आता है potato famine, potato famine of 1845, जिसमें 1 मिलियन से ज़्यादा आयरिश लोगों की डेथ हो जाती है। एंड, um, you know, uh, उसके बाद जो और डिफरेंसेस जो थे वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। फाइनली नाइनटीन सिक्सटी, uh, 1916 में जब वर्ल्ड वॉर वन होती है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, इस टाइम पे ईस्टर वीक के दौरान आयरलैंड, अ, इंग्लैंड की you know army के अगेंस्ट खड़ा होता है under the leadership of Irish Republican Army IRA.
और एक ब्लडी वॉर होती है यहाँ पे। And finally in 1921 Ireland was able to get independence from England. इसे इंडिपेंडेंस मिलती है इंग्लैंड से और एक ट्रीटी होती है जिसे कहा जाता है एंग्लो आयरिश ट्रीटी। लेकिन अब हुआ क्या यहाँ पे, आयरलैंड को दो टेरिटरीज के अंदर स्प्लिट कर दिया गया। ये बात इंपॉर्टेंट है। Now majority जो प्रोटेस्टेंट्स थे वो अल्स्टर में थे। Out of the 32 you know counties of Ireland, 6 of them they remained in UK and एक रीजन बना जिसे कहा गया नॉर्दर्न आयरलैंड। ठीक है, ये तो इसकी हिस्ट्री हो गई। लेकिन यहाँ पे बात जानने वाली है कि करंटली क्या हुआ कि जो नॉर्दर्न आयरलैंड है इसके अंदर एक पॉलिटिकल डेडलॉक बना हुआ था कि किस तरीके से ब्रिटेन के साथ और रेस्ट ऑफ द आयरलैंड का कैसे बॉर्डर को डिमार्केट किया जाए, कैसे बॉर्डर को कंट्रोल किया जाए, स्पेशली जब ब्रिटेन ने ब्रेग्जिट कर दिया है। You know Brexit हम उस इवेंट को कहते हैं जब ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर आता है। जब यूनाइटेड किंगडम यूरोपियन यूनियन को लीव करता है, Northern Ireland as a part of UK became the only province with land border with an EU member, the Republic of Ireland. So to address this issue, UK और EU ने एक नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल जो है वो डिवाइस किया। uh, उनके ब्रेग्जिट डील में ये प्रोटोकॉल था। इस प्रोटोकॉल का एम ये था कि uh, जो हार्ड बॉर्डर है between Northern Ireland and Republic of Ireland, इसको, इसको, इसकी, इसको प्रिवेंट किया जाए by shifting some trade border to the Irish ports. However ये जो अरेंजमेंट था, यहाँ उस टाइम पे भी इसको लेकर बहुत कंटेंशंस चल रही थी that it is violating the principles of Good Friday Agreement and, um, you know काफ़ी बड़ा ट्रबल्स का टाइम और ये सब यहाँ पे आता है। अल्टीमेटली आज की अपडेट ये है कि लंबे पॉलिटिकल डेडलॉक के बाद जो, uh, आयरलैंड का पॉलिटिकल डेडलॉक है अब ये यहाँ पे एंड हो चुका है। ये यहाँ की न्यूज़ है। इतनी हिस्ट्री आपको थोड़ी पता होनी चाहिए कि जो पूरा का पूरा इशू है ना, ये यूके के ब्रेग्जिट के बाद जो है ये शुरू होता है। ठीक है जी। So that's all for this video. आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. I will see you all in my next one. Thank you.